ये तो मुझे लगता है ये सिर्फ उसी टाइम की मंच की सरकार थी जो मंच में ने दिखाया वही ये कर रहे हैं कश्मीर में देखोगे इतियास में कभी ऐसा ना हुए जो अथियार लेके जवान खड़ा उसके उपर थपड मारा जा रहा लाते मारी जा रही है और जवानों के सरकाटे जा रहे हैं जो जवान मुझ खोलता है आपके सामने एक्जामपल में हूँ जो पूरे देश ने मेरा स सरकार ने सर्जिकल स्ट्राइक करी और पाकिस्तान पे बहुत सारी दावे कर रहे हैं कि हमने सर्जिकल स्ट्राइक करी आपने जवानों के सर कट रहे हैं और वहीं सरकार कह रही है कि हम एक के जगे चार सर ला रहे हैं या सर्जिकल स्ट्राइक करें तो यह क्या है तो एक के सेना का काम है यह सरकार जो है बेकूब बनाने की जानभूज के इसू बना रही है सर्ची सरकार आपको यह सविदाएं देंगे लेकिन कोई जबकि उपसरों को इतने पावर दी ही है कि कोई भी जवान को 24 गंटे माल डिश्मिस फ्रों सर्विस करके घर बेज रहा है उनकी कोई सुनने वाला नहीं कि हमारे लिए क्या यही अच्छे दिन है आपने कहा कि जैसे 700 जवान आप बीमारी से मरे हैं तो क्या वहां पर सुरक्षा इंतजामात या चार की कोई पू देना आज उन जवानों के परिवारों से पूछो अभी तक पैंसिं तक नहीं मिला तो सरकार सभिए जूठे वादी कर रही है पब्लिक को बेकूब बना रही है यह से सब पीडी जवाने सब डिस्मिस प्रहुम सर्विस है सब जूठे केसों में फशायागा अगर दी सरकार चाहती है जवानों को भला तो कमेटी गठीद करें और निस्पक्ष जांच करें अगर यदि हम एक परसेंट भी दोसी हैं तो हमारे को हिंडिया गेट के सामने फांसी ल करें